महामारी ने जो संकट पूरे विश्व के सामने उपस्तित किया है उसे देखते हुए मेरी यही कामना है कि हम सभी पर बस्वेश्वर की कृपा बनी रहें और हम भारतवासी मिलकर इस महामारी को परास कर पाएं और न सिर्फ भारत का पूरी मानवजात के कल्यान में कुछ न कुछ हम योगदान दे पाएं साथियों मुझे भगवान बस्वेश्वर के वचनों उनके संदेशों से निरंतर कुछ न कुछ सिखने का सोभागी मिला है चाहे उनके वचनों को देश की 23 भाषाओं में अनुवाद हो या फिर लंदन में उनकी मुर्ती के अनावरन का आउसर हर बार मैंने कुछ न कुछ नया सीखा है नई उर्जा प्राप्त की है नई प्रेरना प्राप्त की है साथियों मुझे बताया गया कि 2017 में बसमंगना के वचन के डिजिटाइजेशन का जो सुझाव मैंने रखा था उस पर आपने व्यापक काम किया है और इसलिए मैं सबसे पहले तो आपको बधाई देता हूँ इस बार ये समारों भी डिजिटली पूरी दुनिया में आयोजित किया जा रहा है लोकडाउन के नियमों का पालन करते हुए एक प्रकार से ये ओनलाइन समागम का भी बहुत उत्तम उधारना है आपके इस प्रयास से बस्वन्ना के जो उन्हाने रास्ता दिखाया है और उनके आदर्सों से दुनिया के ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएंगे साथियों समसार में भाती भाती के लोग होते हैं हम देखते हैं कुछ लोग बाते तो बहुत अच्छी करते हैं लेकिन आच्रण से उनका कोई लेना देना नहीं होता है कुछ लेक ऐसे होते हैं तो ये तो जानते हैं कि सही क्या है लेकिन सही को सही बोलने से डरते हैं पहले स्वार्थ के तराजू से सब कुछ तोलते हैं लेकिन बसमन्ना ने सिरफ उपदेश का रास्ता नहीं चुना बल्कि जो सुधार वो व्यक्ति में समाज में चाहते थे उन्होंने वो स्वयम से शुरू किया जब हम परिवर्तन को, रिफॉर्म को खूद जीने लग जाते हैं खूद उधारन बनते हैं तभी हमारे आसपास भी सार्थक परिवर्तन होते हैं बसवन्नाने और उनसे आप उनके दैविये गुण भी सिख सकते हैं और साथ ही एक अच्छे प्रशाशक, एक अच्छे सुधारक, एक प्रकार से समाज सेवा में समर्पित जीवन के रुप में भी हम उनसे प्रेना पा सकते हैं भगवान बस्वेश्वर की वानी, उनके वचन, उनके उपदेश, क्यान का ऐसा स्रोत है जो आध्यात्मिक भी हैं, और धरातल पर जमीन से जुड़ा हुआ, प्रेक्टिकल गाइड की तरह मार्ग भी दिखाते हैं उनके उपदेश हमें भी एक बहतर मानव बनने की सिख्षा देते हैं और हमारे समाज को भी और अधिक उदार, अधिक दयालू, और अधिक मानविय सम्वेदानाओं से भर देते हैं और साथियों, भगवान, बस्वेस्वर्ज, उन्होंने जो कहा, वो ये भी बताता है, कि वो कितने बड़े दूर द्रश्टा थे आज से सद्यों पहले ही भगवान, बस्वेस्वर्ज ने सोशल और जेंडर इक्वेलिटी जैसे बड़े महत्वपुन विशाओं पर उस जमाने में समाज का मारदर्शन किया था जब तक कमजोर को बराबरी का अधिकार और सम्मान नहीं मिलता, तब तक हमारी हर उन्नती अधूरी है ये बात उन्होंने उस दौर में समाज को सिखाई थी बसमन्ना ने एक ऐसे सामाजीक लोगतंत्र की नीव रखी थी जहां समाज के अंतिम पाइदान पर खड़े व्यक्ति की चिंता पहली प्रात्पिकता हो बसमन्ना ने मानव जीवन के हर पहलू को छुआ है उसको बहतर बनाने के लिए प्रैक्टिकल समाधान सुझाए है बसमन्ना ने हमेशा स्रम का सम्मान किया उन्होंने महनत को महत्व दिया वो कहते थे समाज में बड़ा और छोटा हर व्यक्ति राष्ट की सेवा में एक स्रमिक ही है कितनी बड़ी बात पताई है उनका विश्व दर्सम करुणा और प्रेम से ही भरा हुआ था ऐसा लगता था जैसे मानो उनकी आँखों में से करुणा और प्रेम के जरने बह रहे हैं उन्होंने हमेशा अहिंसा और प्रेम को ही भारतिय संस्कृति के केंद्र में रखा और इसलिए आज जब हमारा देश हमारा भारत अनेग चुनोतियों को पार करते हुए आगे बढ़ रहा है तो बसवन्ना के विचार उतेने ही प्रासंगी हो जाते है उनके इश्वरिय वचन हो या अनुभव मंटपा की उनकी लोकतांत्रिक ववस्ता या फिर स्वावलंबन के प्रयास हो बसवेश्वर ने हमेशा इने समाज निर्मान का एहम हिस्सा बनाया समाज और प्रकृतिका एग भाव प्रकृतिक और सामाजिक संसाधनों का सैयम के साथ उप्योग उनकी ये भामनाये जितनी सैंक्डो वर्ष पूर्व महत्वपुन थी आज भी उतनी ही महत्वपुन है साथियों 21 सदी के भारत में भी आज अपने आसपास युवा साथियों में देश वासियों में सार्थक बदलाव के लिए एक मजबूत इच्छा शक्ति मजबूत संकल्ब शक्ति मैं हमेशा अनुभव करता हूँ 130 करोड देश वासियों की वही शंकल्ब सक्ति जिसकी प्रेणा सदियों पहले बसमन्ना ने दी थी आज भारत वासियों को ये लगता है कि परिवर्तन वाकई उनसे शुरू होता है इस प्रकार की आशा और विश्वास देश को मुश्किल से मुश्किल चुनोतियों से बहार निकालने में बहुत मदद करता है और कर रहा है साथियों इसी आशा और विश्वास के संदेश को हमें आगे भढ़ाना है इतना ही नहीं उसको मजबूत करने में अपना योगदान भी देना है यदि हमें परिश्रम और परपकार के लिए प्रेरित करेगा तभी तो हमें इच्छित प्रणाम मिलेंगे यही इस दशक में हमारे राश को नई उच्चाई पर ले जाएगा आप सभी भगवान बसमना के वचनों को उनके आदर्शों को दुनिया भर में प्रसारित करते रहें दुनिया को और अच्छा बनाते रहें इसी कामना के साथ मैं अपनी वानी को विराम देता हाँ इन सब कारियों के बीच आप सभी अपने स्वास्त का भी ध्यान रखिएगा और इन दिनों स्वास्त का ध्यान रखने के लिए ये की मंत्रा है जब दवाईया नहीं है वैक्सिन नहीं है और बिमारी कब कहां से आधमकेगी पता नहीं है तब एक ही रास्ता बचा है दो गज दुरी हर एक के साथ दो गज की दुरी